हमारे सभी प्यारे साथियों को प्यार भरा नमस्कार। और आज की वीडियो में हम लोग सबसे पहले डिस्कस करेंगे ग्रामर पोर्शन को। अगर हम ग्रामर की बात करते हैं तो ग्रामर में भी कहाँ से शुरुआत करेंगे, पार्ट्स ऑफ स्पीच से शुरुआत करेंगे, ठीक है। अब देखो पार्ट्स ऑफ स्पीच में हम लोगों को क्या-क्या चीजें पढ़ने वाले हैं आगे वीडियोज में। सबसे पहले Noun, फिर pronoun, adjective, verb, adverb, preposition, conjunction, interjection और आर्टिकल, ठीक है। इतना पोर्शन यहाँ पर रहेगा। ये टोटल पार्ट्स ऑफ स्पीच का पोर्शन रहेगा, जहां से हमारा एरर डिटेक्ट करने के लिए आता है, तो एरर को फाइंड आउट करने के लिए ये पोर्शन पे आपकी कमांड बहुत अच्छे से होना ही चाहिए। हम लोग एक एक टॉपिक पे बेहतरीन एकदम डिटेल जीरो से एडवांस लेवल तक पढ़ेंगे। दूसरी चीज, इसके बाद जो टारगेट करेंगे वो डायरेक्ट इनडायरेक्ट, इसके बाद में ट्रांसफॉर्मेशन के जितने भी पार्ट्स हैं, जैसे डिग्री है, यूज टू, रिमूव टू है, ठीक है। इसके बाद में आपका एक्टिव वॉइस, पैसिव वॉइस हो गया। जितना भी हमारा पोर्शन रहेगा ट्रांसफॉर्मोस, ट्रांसफॉर्मेशन का, वो सारा पोर्शन डिस्कस करेंगे। फिर नेक्स्ट सिंथेसिस को टारगेट करेंगे। सिंथेसिस में हमारा सिंपल सेंटेंस, कंपाउंड सेंटेंस और कॉम्प्लेक्स सेंटेंस सीखेंगे, जिसमें हम आपको क्लॉज को भी, यानी कि noun clause, adjective clause, adverb clause, इनको भी पहचानना, बेहतर तरीके से बनाना, सिंथेसिस करना वाक्यों का, सब कुछ सिखाएंगे, ठीक है। दूसरी चीज, और लास्ट में जो लोग हम लोग यानी कि डायरेक्ट इनडायरेक्ट हो गया, एक्टिव वॉइस पैसिव वॉइस हो गया, आपका ट्रांसफॉर्मेशन हो गया, सिंथेसिस हो गया, और लास्टली वोकैब का पोर्शन रहेगा। वोकैब में भी हमारा क्या रहेगा, जैसे अगर हम बात करते हैं तो synonyms, antonyms, one word substitution, homophones, idiom and phrases या फ्रेजल वर्ब, ये सारा पोर्शन हमारा वोकैब का पार्ट रहेगा, ठीक है। तो चलो आज की वीडियो हम लोग शुरुआत कर लेते हैं। आज की वीडियो इसलिए रिकॉर्डेड फॉर्म में दे रहा हूं, ठीक है, क्योंकि पहली वीडियो है और इसके बाद हमने डिसाइड कर लिया है कि आपकी जो लाइव क्लास हुआ करेंगी वो 9 से 10 हुआ करेंगी, रात को 9 बजे से लेकर के 10 बजे तक, ठीक है। 9 बजे से लेकर के 10 बजे तक ये पीएम की क्लासेस हैं, यानी कि रात में हुआ करेंगी, ध्यान बनाए रखिएगा। और लाइव में टोटल 1 घंटा पूरा ग्रामर का ही चर्चा करेंगे, ठीक है। तो जो भी TGT, PGT, SSC, bank वाले जितने भी कैंडिडेट हैं, ठीक है, वो सभी यहाँ पर आकर के जुड़ करके अपनी इंग्लिश को बेहतर तरीके से इंप्रूव कर सकते हो। बाकी हम लोग सीखेंगे ही, जैसे जैसे वीडियो को देखते जाएंगे वैसे वैसे आपको समझ आती जाएंगी चीजें, ठीक है। चलो शुरुआत करते हैं। पहले से ही क्या बताना, आपको खुद ही समझ आने लगेगा। तो मैंने क्या बताया, पार्ट्स ऑफ स्पीच में सबसे पहले हम क्या डिस्कस करेंगे, Noun, प्रोनाउन, Adjective, verb, adverb, preposition, conjunction और इंटरजेक्शन। ठीक है, बेसिक थोड़ा सा बता देते हैं, बाकी तो हम Noun दी नंबर को आज की वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं। अगर हम Noun की बात करते हैं तो ये क्या है, नेमिंग वर्ड है। ठीक है, प्रोनाउन क्या होता है, रिप्लेसेस करता है Noun को, यानी कि Noun के स्थान पर यूज होने वाले शब्द हमारे क्या होंगे, प्रोनाउन होंगे। एडजेक्टिव क्या करता है, हमेशा Noun या प्रोनाउन को मॉडिफाई करेगा, यानी कि उसकी विशेषता बताने का काम करता है। वर्ब एक एक्शन और स्टेट दो तरीके की होती है, जिसमें किसी भी सब्जेक्ट के द्वारा कोई एक्शन किया जाए वो एक्शन वर्ब होगी, जिसमें एक्शन ना हो बस स्टेटिक हो तो वो स्टेट वर्ब वर्ब कहलाएगी। एडवर्ब क्या होता है, ये मॉडिफाई करता है किसको, वर्ब को भी मॉडिफाई कर देगा, एडजेक्टिव को भी और एडवर्ब को भी। खुद एडवर्ब ऐसे समझ लीजिएगा, सिर्फ Noun या प्रोनाउन को छोड़कर बाकी सबकी विशेषता बता देता है ये कौन, एडवर्ब। यहां तक कि कभी-कभी तो आगे चल करके बताऊंगा ये Noun और प्रोनाउन को भी डिस्क्राइब करने लगता है। ठीक है, तो एडवर्ब तो किसी के भी आगे लग जाएगा। मेनली आप ध्यान बनाए रखिएगा, ये किसको किसको मॉडिफाई करेगा, ये किसकी किसकी विशेषता बताएगा, वर्ब की, एडजेक्टिव की और एडवर्ब खुद एडवर्ब की। प्रेपोजिशन ये रिलेशन बताता है एक Noun का दूसरे Noun से। ठीक है, नेक्स्ट अगर हम बात करें कंजक्शन की, तो ये जो कंजक्शन करता है ज्वाइनिंग वर्ड होता है, ये दो सेंटेंसेस को आपको ज्वाइन करेगा, दो क्लॉज को ज्वाइन करेगा या दो Noun को ज्वाइन करेगा। कंजक्शन वर्ड किसी को भी, सिर्फ एक ही बात इसके बारे में ध्यान बनाए रखिए। क्या बात ध्यान बनाए रखना है, ध्यान से सुनिए। ध्यान क्या बनाए रखना है कि ये एक ज्वाइनिंग वर्ड होता है और ये ज्वाइन करने का काम करता है। इंटरजेक्शन क्या होता है, एक्सप्रेसिव वर्ड होते हैं, sudden expression comes into our heart, जो हमारे मन के अंदर अचानक से कोई फीलिंग्स आती हैं या कोई परिवर्तन आता है वो सब इंटरजेक्शन में जाता है। जैसे hurrah, alas, bravo, what and how, ये सभी इंटरजेक्शन वर्ड हैं जिनके थ्रू हम अपनी फीलिंग्स को व्यक्त करते हैं, एक्सप्रेस करते हैं। ठीक है, तो ये तो एक शॉर्ट हमने थोड़ा सा इंट्रोडक्शन दे दिया, फिलहाल डिटेल से भी आएंगी चीजें। आज हमने क्या बताया कि किन किन चीजों को डिस्कस करेंगे। दूसरी चीज हमने क्या बताया, पार्ट्स ऑफ स्पीच में मैं आपको बता ही चुका हूं, ये सब चीजें हो गई। फिर यानी कि टोटल आपका Noun रहेगा, प्रोनाउन रहेगा, verb, adverb, adjective, preposition, conjunction, interjection, ये सब चीजें आपकी रहने वाली हैं। आज जो टॉपिक है यानी कि जिस पर हम वीडियो बना रहे हैं वो है Noun दी नंबर पे। किस पे हम वीडियो बना रहे हैं जरा समझिएगा, Noun दी नंबर पर। अगर हम Noun दी नंबर की बात करते हैं, Noun दी नंबर की बात करते हैं तो इसे जरा ध्यान से समझने की जरूरत है। क्या समझने की जरूरत है, ध्यान दो, मैं नंबर भी बताऊंगा। देखो जिस टॉपिक को भी हम पढ़ते हैं कम से कम उस टॉपिक के बारे में हमें बेहतरीन नॉलेज होना चाहिए। क्या बेहतरीन नॉलेज होना चाहिए समझिएगा। देखो नंबर में क्या होता है, एक आपका Singular नंबर होगा और दूसरा हमारा Plural नंबर होगा। One in number is called singular number और more than one in number is called plural number. यानी कि जिसमें एक की बात कही जाए वो हमारा Singular होगा और जिसमें एक से अधिक की बात की जाए वो हमारा Plural होगा। लेकिन यार ये सब चीजें हमारे कॉम्पिटिटिव एग्जाम में नहीं आने वाली और ना ही कभी पूछी जाती हैं। बट कॉम्पिटिटिव एग्जाम तक पहुंचने के लिए हमें थोड़ा सा बेस क्लियर होना चाहिए, ठीक है। हम तो उस हिसाब से आपको पढ़ाएंगे जीरो से एडवांस लेवल तक। मुझे तो ये समझ करके चलना है, ये समझ करके पढ़ाना है कि आपको कुछ भी नहीं आता, बस जीरो से पढ़ाना है। भले ही आपको सब कुछ आता है वो कोई मैटर नहीं करता, ठीक है। तो हमने क्या बताया, Noun दी नंबर में आप समझ लीजिएगा किस तरीके से। देखो मैं कई तरीके से इसको एक्सप्लेन करूंगा, आप चाहो तो इसको इस तरीके से एक्सप्लेन कर सकते हो कि Noun दी नंबर में क्या होगा, यानी कि जब हम उसका Noun दी क्लासिफिकेशन करते हैं तो क्लासिफिकेशन में भी क्या होता है, काउंटेबल होता है एक, यानी कि काउंटेबल Noun होते हैं, काउंटेबल Noun होंगे, और दूसरे कौन से होंगे भाई हमारे, अनकाउंटेबल होंगे, अनकाउंटेबल Noun होंगे। Can be counted in number, जिसको हम नंबर में काउंट कर सकें वो हमारे काउंटेबल होंगे। अच्छा, जिनको हम नंबर में काउंट कर सकते हैं उन्हीं का Singular और Plural बनेगा, ये भी ध्यान रखना, उसी का Singular और Plural बनेगा जिसको हम काउंट कर सकते हैं, उसी का Singular और Plural बनेगा जिसको हम काउंट कर सकते हैं। अब जो वन होगा यानी कि जिसमें एक की बात की जा रही होगी वो Singular होगा, जिसमें एक से अधिक की बात की जा रही होगी मोर देन वन, यानी कि मोर देन वन होगा तो वो क्या होगा हमारा Plural होगा। और अनकाउंटेबल Noun, इसको तो हम काउंट ही नहीं कर सकते, तो ये तो हमेशा Singular रहेगा और इसके साथ वर्ब भी हमेशा Singular लेगा। ये सीधी सी बात हमने एक सिंपल सा चीज बताया आपको। फिलहाल अब आपको समझना क्या है कि नंबर समझना है। देखो अगर हम नंबर की बात करते हैं तो नंबर को हिंदी में क्या कहेंगे, आप वचन कहेंगे। यानी कि सबसे पहले नंबर को समझ लो। इफ यदि, यहां पे क्या लिखा है, इफ यदि अ Noun टेल्स अबाउट, कोई भी Noun हमको बताता है बारे में, वन, चाहे वो singular हो यानी कि एक की बात कर रहा हो, और अथवा मोर देन वन या एक से अधिक की बात कर रहा हो, इज कहलाता है, is called कहलाएगा, नंबर कहलाएगा। यानी कि जिसमें एक की बात कही गई हो या एक से अधिक की बात कही गई हो वो नंबर होगा, ठीक है, दोनों ही। लेकिन अब ये नंबर जो होते हैं वो दो भागों में बटे होते हैं, singular नंबर और Plural नंबर। जिसमें एक की बात कही जाती है वो singular होता है, ये तो सिंपल पता है। और जिसमें मोर देन वन हो यानी कि एक से अधिक की बात करी जाए वो क्या होता है, हमारा Plural होता है। ये सब जानते हैं भाई। आ बॉय एक लड़का, बॉयज बहुत से लड़के, अ गर्ल एक लड़की, गर्ल्स बहुत से। यानी कि सिंपल सी बात ये है, जनरली हम ये समझते हैं कि किसी भी Noun में एस या ईएस जोड़ देने से वो क्या बन जाता है, Plural बन जाता है। ये बात हम पहले से ही सीखे हुए हैं और हमको सिखाया भी जा चुका है। क्या सिखाया जा चुका है कि जिसमें एक का जिक्र किया जाए वो क्या होगा, ओनली वन यानी कि singular कहलाएगा। और जिसमें एक से अधिक की बात की जाए वो क्या होगा, मोर देन वन यानी कि Plural नंबर कहलाएगा। तो singular नंबर और Plural नंबर समझ गए। यही बात यहां पर हमने नोट डाउन की है कि काइंड्स ऑफ Noun में अगर हम बात करें, काइंड्स ऑफ नंबर में अगर हम बात करें, माफ करिए, काइंड्स ऑफ नंबर में एक singular नंबर होगा और दूसरा हमारा Plural नंबर होगा। जो singular नंबर होगा उसे हम एक वचन कहते हैं और जो Plural नंबर होगा वो हमारा बहुवचन होगा। अब देखो singular नंबर क्या कहलाता है। Singular नंबर हम उसे कहेंगे कि if a noun tells about only one, कोई भी एक ऐसा Noun जो सिर्फ एक के बारे में बात करे वो singular नंबर होता है। यानी कि one in number is called singular, more than one in number is called plural. तो अब ये क्या है, एक ऐसा Noun जो मोर देन वन कहता है तो वो क्या होगा, Plural नंबर होगा। ये सब बातें हम बता चुके हैं। जैसे आ स्टूडेंट एक छात्र, आ वुमेन एक औरत, उसी तरीके से स्टूडेंट्स अगर हम कर दें तो एक से अधिक छात्र हो जाएंगे और वुमेन कर दें तो एक से अधिक औरत हो जाएगी। बात इतनी, ये अभी बिल्कुल बेस बता रहा हूं, अभी कुछ भी कॉम्पिटिटिव लेवल में इतना सरल कुछ भी नहीं पूछा जाने वाला है। मैं बताऊंगा कहां से पूछा जाता है, सब कुछ एकदम वही पॉइंट उठा करके रखे हैं जो पूछे जाते हैं आपसे। थोड़ा वेट कर लीजिए, थोड़ा सा हमें बेस क्लियर कर लेने दीजिए, नहीं तो हमें बीच बीच में आपको क्लियर करना पड़ेगा कि ये ऐसे हुआ। अभी कुछ भी क्लियर करना नहीं होगा जब हम ये आपका बेस क्लियर कर देंगे यार, ठीक है। तो चलो शुरुआत करते हैं। सबसे पहला रूल हमसे कहा गया है रूल नंबर वन में कि जनरली होता क्या है, जनरली क्या, सामान्यतः आपने भी पढ़ा होगा एकेडमिक लेवल पर भी, ठीक है, कि क्या पढ़ा है हमने कि किसी भी Noun के लास्ट में अगर हम एस या ईएस लगा दें, ठीक है, तो एस या ईएस जोड़ करके वो Noun हमारा क्या बन जाता है, Plural बन जाता है, ठीक है, सही बात है। Singular नंबर को अगर हमें Plural नंबर में कन्वर्ट करना है तो उसमें अगर हम एस या ईएस जोड़ दें तो वो Plural बन जाएगा। यहीं पर एक कॉन्सेप्ट समझते चलो कि किसी Noun में अगर आप, हमने क्या बताया, किसी Noun में अगर आप एस या ईएस जोड़ते हो तो वो Noun हमारा Plural बनेगा आगे चल करके। सब जानते हैं क्या बताया हमने, ध्यान रखिएगा, किसी Noun में एस या ईएस जोड़ोगे तो ये Noun कैसा बनेगा, Plural. लेकिन अगर किसी वर्ब में, हमने क्या कहा, लेकिन अगर किसी वर्ब में एस या ईएस हम लोग ऐड करते हैं तो वो वर्ब हमारी कैसी बन जाती है, Singular बन जाती है। वो वर्ब हमारी Singular बन जाएगी, यानी कि Noun पहले से ही हमारे Singular फॉर्म में होते हैं, अगर उसमें एस या ईएस हमने जोड़ दी तो वो Noun हमारा Plural की तरह फंक्शन करेगा, वो Noun हमारा Plural बन जाएगा। वर्ब पहले से ही हमारी Plural फॉर्म में होती हैं और वर्ब को Singular बनाने के लिए हमें किसको जोड़ना पड़ता है, एस या ईएस को। तो इसका मतलब ये हुआ अगर किसी वर्ब में एस या ईएस ऐड किया तो वो वर्ब हमारी Singular बन जाएगी। अब आपके मन में एक क्वेश्चन और आ रहा होगा, एक क्वेश्चन और उठ रहा होगा कि सर कहां पर आपने तो दो शब्द यहां पर हमको बता दिए कि किसी Noun में एस या ईएस जोड़ देने से, एस या ईएस जोड़ देने से वो Noun हमारा Plural बन जाता है। अब हमें ये भी बता दीजिए कि कहां पर हम एस लगाएं और कहां पर हम ईएस लगाएं। तो ध्यान बनाए रखना, मैं यहां पे लिख देता हूं, जब किसी भी Noun का अंतिम अक्षर O, C H, S H, S S और एक्स हो तो हम क्या करेंगे, ईएस लगा करके उस Noun को Plural बनाएंगे। अच्छा, यही कॉन्सेप्ट हमारा वर्ब के साथ भी लागू होता है कि अगर किसी वर्ब का अंतिम अक्षर O, C H, S H, S S, X है तो ईएस लगा करके उसको Singular बना देते हैं। तो जो Noun और वर्ब हैं ये दोनों एक दूसरे के अपोजिट हैं। किसी Noun में एस या ईएस जोड़ा तो वो Noun Plural बन जाएगा, किसी वर्ब में एस या ईएस जोड़ा तो वो वर्ब Singular बन जाएगी। ठीक है, इतनी चीज यहां पर आपको समझ आ गई होगी। तो जनरल बात आपको समझ आ गई। हमारे माइंडसेट पहले से होता है कि किसी भी Noun में एस या ईएस लगा होगा वो Noun हमारा Plural होगा। आगे यही चीज सीखना है भाई, इतना सरल तो नहीं देना है कुछ भी एग्जाम में। तो कभी-कभी तो हम Noun को ही नहीं पहचान पाते कि वो Noun हमारा singular है या Plural है। जब हम Noun को ही नहीं पहचान पाएंगे कि वो singular है या Plural है, तो उसके अनुसार वर्ब कैसे रखेंगे, वर्ब भी हमारी नहीं रख पाएगी। तो यही चीज हमें अच्छे से समझना है। चलो आगे थोड़ा सा मूव करते हैं। ये तो आपको समझ गए, यस जोड़ देने से वो क्या बन जाएंगे, सभी Plural, यानी कि ये सभी singular फॉर्म में है। और इन सभी शब्दों के साथ हमने क्या ऐड कर दिया, एस जोड़ दिया, तो वो क्या बन गया हमारा Plural। ठीक है, चाहे किसी सभी में आप एस जोड़ दोगे, ये सभी क्या बन जाएंगे हमारे Plural बन जाएंगे। ठीक है, क्योंकि ये सभी हमारे क्या हैं, Noun हैं। ठीक है, तो अब आगे देखो कि ओनली वन जिसमें आ जाए, क्या कहा गया है, ओनली वन जिसमें भी हो वो singular, और मोर देन वन जिसमें हो वो Plural। ठीक, आगे अब देखिए ये कॉन्सेप्ट कहीं पर नोट डाउन कर लो भाई। मैंने क्या बताया, मैं हर वो छोटा मोटा कॉन्सेप्ट आपको, मैंने कहा कि Noun जब जिस दिन भी मैं कंप्लीट कर दूंगा पढ़ा करके Noun को, इसके बाद Noun से एक भी कॉन्सेप्ट आपका बचने वाला नहीं है एग्जाम में। कहीं से कुछ भी पूछे तुम कर ले जाओगे और तुरंत एरर को फाइंड आउट करोगे। ठीक है, फिलहाल अभी कम से कम हम Noun के ऊपर ही चार से पांच वीडियो बनाने वाले हैं। ओके, चार से पांच वीडियो में फिनिश करेंगे। आज की वीडियो में सिर्फ Noun दी नंबर को डिस्कस कर रहे हैं। तो पहला रूल क्या कहा है हमने, पहला रूल हमने ये कहा कि कोई एक Noun हो, फिर बीच में एक प्रेपोजिशन लगा हो, और इसके बाद फिर से एक Noun आ जाए, यानी कि एक Noun बीच में प्रीपोजिशन और प्रीपोजिशन के बाद में दूसरा फिर से Noun. ठीक है, और ये दोनों Noun सेम हो, ये दोनों Noun सेम हो। क्या लिखा हमने नीचे लिख भी रखा है, आप नोट कर लो। When both noun are same word. देखो जब दोनों Noun सेम वर्ड हो कैसे, जरा समझो, यहां से समझो। देखो एक Noun बीच में प्रीपोजिशन है हमारा, और फिर ये दूसरा Noun. ठीक है, एक Noun प्रीपोजिशन दूसरा Noun. जो Noun इस प्रीपोजिशन से पहले है वही Noun इस प्रीपोजिशन के बाद भी है, यानी कि इस प्रेपोजिशन के इधर और उधर सेम Noun है, सेम वर्ड है। तो अगर ऐसी कोई कंडीशन हो कि एक Noun और बीच में प्रीपोजिशन, फिर वही Noun पहले वाला रिपीट हो जाए, तो वर्ब हमेशा singular आती है।
वर्ब हमेशा Singular लगाओगे। पहली चीज नोट कर लीजिए। दूसरी चीज जो एरर पूछा जाता है वो ये पूछा जाता है आपसे कि वो क्या करेंगे, आपको ए Noun भी Plural बना देंगे और इस Noun को भी Plural बना देंगे इस तरीके से, और आप तुरंत पहचान जाओगे कि इस तरीके से ये जो प्रेपोजिशन है और प्रेपोजिशन के पहले कोई Noun और बाद में Noun, ये दोनों ही Singular फॉर्म में होते हैं, हमेशा Singular होंगे, कभी Plural नहीं हो सकते। और इनके साथ वर्ब भी Plural सॉरी Singular आती है, तो इसका मतलब ये वाला जो पैटर्न होगा वो क्या होगा, गलत होगा, विलेज आफ्टर विलेज होगा। और जैसे ही उन्होंने विलेजेज आफ्टर विलेजेस किया वही गलत होगा। तो आपको दे कुछ इस तरीके से दे रखा होगा, इस तरीके से नहीं दे रखा होगा तो हो सकता है इन दोनों Noun में से कोई एक Noun Plural कर देंगे, चाहे वो इधर वाला या वो इधर वाला Plural कर देंगे। देखो ये वुमेन है और ये वुमेन है, तो ध्यान बनाए रखिएगा प्रेपोजिशन के इधर और उधर दोनों तरफ सेम Noun हो तो इनका Plural नहीं बनता और इनके साथ कभी भी Plural वर्ब नहीं आती। वर्ब कैसी आती है भाई, Singular आती है। इतनी चीजें समझ गई, समझ गए। जैसे आवर आफ्टर आवर होता है, पेज आफ्टर पेज होता है, वर्ड टू वर्ड नहीं होता। कभी-कभी आपसे कहा जाता है वर्ड टू वर्ड पढ़ के दिखाओ, वर्ड टू वर्ड, तो वर्ड टू वर्ड नहीं होता, क्या होता है, वर्ड फॉरवर्ड होता है। ध्यान बनाए रखना, सही शब्द क्या है, word forward. Door to door होता है, ठीक है, द्वार द्वार, day by day, women after women, city after city. तो हमने क्या बताया, यही पैटर्न आपको फॉलो करना है। और यहां पर अगर किसी तरीके से इसमें यस या ईएस लगा करके कोई एरर दे तुरंत पहचान लेना है, ठीक है। इसमें किसी तरीके का कोई Plural नहीं बनता, इनके साथ ये हमेशा Singular रहते हैं और इनके साथ वर्ब भी Singular आती है, ठीक है, Singular वर्ब आती है। चलो अब हमने तुम्हारे लिए दो सेंटेंस किसी एग्जाम में पूछे गए हैं, ठीक है, उनको तुम्हें टेस्ट करने के लिए रखा है कि देखो किस तरीके से इस वाले रूल से एरर आता है। जरा समझो, इसी वाले रूल को हमने डिस्कस किया, तुम्हारे सामने एक सेंटेंस और दो सेंटेंस है। एक मिनट के लिए वीडियो को पॉज करके देखो कि इसमें कहां पर एरर है और क्या चीज हमको रिमूव करने की जरूरत है या इनमें कोई एरर नहीं। चलो देखते हैं। सबसे पहला एक, दो, तीन और चार।
पहले पार्ट में कोई एरर है, सिटी आफ्टर सिटी, एक Noun, ये Noun और इस Noun के पहले सॉरी ये प्रेपोजिशन और प्रेपोजिशन के पहले ये Noun Singular है, ये भी Noun Singular है, कोई एरर नहीं, बिल्कुल सही है। लेकिन ये पूरा का पूरा कंपाउंड वर्ड, इसे क्या कहोगे, जो दो या दो से अधिक, यानी कि दो या दो से अधिक शब्दों से मिलकर के जो Noun बनता है उसे कंपाउंड Noun कहते हैं या Noun कंपाउंड्स कहते हैं, ठीक है। तो ये जो कंपाउंड Noun है हमेशा Singular रहेगा, ठीक है। तो इसके साथ वर्ब भी कैसी आएगी, Singular आएगी। तो यहाँ पे बर ना होकर के क्या होगा, बाज होगा। यही बात तो समझाई थी कि जब भी इस तरीके का स्ट्रक्चर हो तो इस तरीके के स्ट्रक्चर के साथ जो वर्ब लगाते हैं वो वर्ब कैसी, Singular फॉर्म में लगाते हैं। अच्छा, नीचे वाले दूसरे वाले वाक्य में देखो, कोई भी एरर है दूसरे वाले वाक्य में, जरा ध्यान से देखिएगा। मुझे नहीं लगता वुमेन आफ्टर वुमेन, यहां पर में तो कोई एरर नहीं, ये Noun भी Singular है, ये Noun भी Singular है, बीच में प्रेपोजिशन है। अच्छा, वर्ब का कोई मतलब नहीं क्योंकि वर्ब की सेकेंड फॉर्म लगी है, तो इधर कोई भी दिक्कत नहीं, इसमें नो एरर होगा। आगे बढ़ो, नेक्स्ट। अब अगला कंपाउंड देखो, दो तरीके के कंपाउंड आ गए। अच्छा, यहीं पर एक चीज और मैं डिस्कस कर दूं, ठीक है, यहीं पे मैं डिस्कस कर देता हूं। ये तो चलो सेम वर्ड हो गए कंपाउंड Noun में, यहां पर तो ये सेम वर्ड हो गए। अब मान लो सेम वर्ड नहीं है तो क्या करोगे, जैसे सिस्टर इन लॉ, अब ये बीच में तो यहां पर भी भैया प्रेपोजिशन है, है नहीं है, देखो, और इधर भी एक Noun आया और इधर भी एक Noun आया, सेम स्ट्रक्चर, बीच में प्रेपोजिशन, इधर भी Noun आया, इधर भी Noun आया, देखिएगा ध्यान से। तो ऐसी कंडीशन में बताओ क्या होगा, ध्यान रखना ये सेम Noun है और यहां पर ये डिफरेंट Noun है, इस ये वाला Noun और ये वाला Noun दोनों अलग अलग हैं। तो ऐसी कंडीशन में जो मेन वर्ड होता है, जो मुख्य शब्द होता है, उस मुख्य शब्द को, उस मेन वर्ड को हम Plural बनाते हैं। किसको Plural बनाते हैं? उस मेन वर्ड को, ठीक है। तो यहाँ पे जो मेन वर्ड जो भी हो, जैसे फादर्स इन लॉ है, पेसर्स वाई है, ठीक है, सिस्टर इन लॉ है, कमांडर इन चीफ है, कुछ भी आ जाए तो जो मेन वर्ड देखेंगे, मेन वर्ड कौन सा, उस मेन वर्ड को हम Plural बनाएंगे। इतना क्लियर हो गया। और ये जो जितने भी कंपाउंड Noun होते हैं ये इस तरीके के जिसमें डिफरेंट होता है उसमें हाइफेनेटेड साइन लगा होता है, हाइफेनेटेड हाइफन साइन ऐसा होता है, ठीक है। इतना क्लियर हो गया। चलो मैं आगे डिस्कस करूंगा इस चीज को भी, लेकिन यहां पर थोड़ा सा बताता चल रहा हूं। अब नेक्स्ट एक और कंपाउंड Noun की मैं जिक्र कर लेता हूं, चलो आपके साथ।
देखो क्या दिया है कि एक और Noun कंपाउंड्स का जिक्र कर लेता हूं। क्या है जिक्र, समझिएगा। अब इसमें क्या कहा है, हमने आपसे कहा था कि एक Noun होगा, बीच में प्रीपोजिशन होगा, फिर एक Noun होगा, सेम Noun होगा, ठीक है। इसके बाद हमने ए जिक्र किया, यानी कि तब ये singular रहता है और इसके साथ वर्ब singular आती है। फिर मैंने क्या बताया कि अब एक Noun, एक डायग्राम और आपके सामने ये Noun है और प्लस में एक Noun है, ये दोनों Noun मिलकर के एक कंपाउंड Noun बनाएंगे। देखो Noun कंपाउंड, कंपाउंड्स का मतलब ही होता है जोड़ना, किसी चीज का मिश्रण करना। अब भाई जोड़ोगे तो कोई दो ही चीजें हो तभी तो जोड़ पाओगे। तो यहां पर एक Noun ये है और एक Noun ये है, इनको जोड़ करके जो शब्द बनेगा उस शब्द को नामकरण होगा। किस नाम से पुकारोगे, Noun कंपाउंड्स या कंपाउंड Noun. आप ये भी Noun कंपाउंड्स बोल सकते हो या कंपाउंड Noun कह सकते हो, कुछ भी बोल लीजिए। देखो Noun प्लस Noun क्या होगा, singular. अब इस Noun प्लस Noun का Plural बनाना है तो कैसे बनाओगे, क्योंकि हम सीख रहे हैं शब्दों का singular से Plural बनाना। मैंने क्या बताया, हम सीख रहे हैं इस वीडियो में शब्दों का singular से Plural बनाना। कई सारे सिंपल चीजें तो सबको पता है, यस या यस जोड़ करके singular, किसी भी शब्द का अंतिम अक्षर जो है बाई हो तो बाई को आई ई एस में, ठीक है। तो ये सब सिंपल चीजें हमें आती हैं, लेकिन कुछ हमारे लैटिन वर्ड भी होते हैं जिनको हमें स्पेशल रूल, यानी कि जहां पर किसी तरीके का कोई रूल ही लागू नहीं होता, बस सब समझना ही पड़ता है। तो पूछे तो सब कुछ बही जाते हैं। ये जो हम लोग एकेडमिक लेवल पर पढ़ते हैं उनमें से कुछ भी नहीं पूछा जाता। अब देखो यहां से इस वाले रूल पर एरर आया है, इसीलिए इस वाले रूल को यहां पर लिया गया है, समझिएगा जरा ध्यान से। देखो एक Noun और ये दूसरा Noun, ये दो Noun हैं, यही बात तो हमने बताया, एक Noun हो और फिर दूसरा Noun हो, ये तो अभी singular है। अब हमें इसी शब्द का Plural बनाना है। मैंने क्या कहा, गार्डन चेयर का हमें Plural बनाना, कैसे बनाएंगे, सीधी सी बात, ये लिखा हुआ है, बना दो भाई गार्डन चेयर्स। अब हम, आपने सोचा होगा यार इसमें समझाने वाली बात क्या है, समझाने वाली एरर वाली बात यह है कि यहां पर जो एरर डालेंगे वो क्या करके डालेंगे, यहां पर यस लगा देंगे यहां की जगह पर। ये तो सही है, लास्ट वाले में यस लगा करके Plural बनाया, बिल्कुल सही, लेकिन जो एरर आएगा आपके एग्जाम में वो गार्डन्स चेयर कर देंगे, तभी ये क्या हो जाएगा, गलत हो जाएगा। समझो अब ऐसा क्यों, तुम्हारे मन में फिर एक क्वेश्चन उठ रहा होगा कि हमें ये भी बता दो कि आपने लास्ट वाले वर्ड के साथ ही यस क्यों लगाया? लास्ट वाले वर्ड के साथ यस लगा करके आपने इस कंपाउंड Noun को Plural क्यों बनाया? आप यहां पर इस तरीके से भी तो Plural बना सकते थे, गार्डन्स चेयर या टेबल्स लेग या घोस्ट स्टोरी या गर्ल्स स्टूडेंट, ऐसा नहीं कर सकते थे। समझो क्यों नहीं कर सकते, इसका रीजन क्या है, इसके पीछे क्या लॉजिक है, ध्यान दीजिएगा। ये है तो Noun, हम इस वाले शब्द के साथ ही एस या ईएस जोड़ करके Plural क्यों बना रहे, इसमें क्यों नहीं जोड़ रहे? सुनो, इसके पीछे लॉजिक क्या है कि है तो ये भी Noun है और ये भी Noun है, लेकिन ये इस समय वर्क किसका कर रहा है, एडजेक्टिव का काम कर रहा है। ध्यान से समझना, मैंने क्या बताया, ये किसका काम कर रहा है, यहां पर एडजेक्टिव का काम कर रहा है। सुनो, बोले ये Noun है और यहां पर ये किसका काम कर रहा है, एडजेक्टिव, और एडजेक्टिव का कभी भी कोई Plural नहीं बनता। जैसे हमने कहा कि आ ब्यूटीफुल गर्ल, ठीक है, तो यहां पर ये जो आ आर्टिकल आया है वो किसके, गर्ल के लिए आया है, और इस गर्ल का एडजेक्टिव क्या है, ये वाला है, तो हम इसे कभी भी Plural नहीं बनाएंगे। मान लीजिए अब हम इसको इस तरीके से लिखते हैं, टू ब्यूटीफुल गर्ल करेंगे, टू ब्यूटीफुल गर्ल्स। ध्यान से सुनिएगा, अब हमने क्या बताया, इसको Plural कर सकते हैं, लेकिन हम अब इसे Plural नहीं करेंगे। क्यों? इसको ऐसा नहीं बोलेंगे टू ब्यूटीफुल्स गर्ल, नहीं करेंगे, क्योंकि ये एडजेक्टिव है, ठीक है। और ये अभी भी ये जो वाला टू है डिटर्मिनर, ये किसके लिए आया, गर्ल्स के लिए आया है। तो यहां पर समझने वाली बात यह है कि जितने भी हमारे एडजेक्टिव होते हैं, एडजेक्टिव का कभी भी Plural नहीं बनता। वो क्या होगा भाई, Plural दो ही चीजों के आप बना सकते हो, या तो आप Noun का Plural बना सकते हो, Noun का Plural बनता है, या तो वर्ब का Plural बनता है, और किसी का भी Plural नहीं बनता। ये बात तो आप जानते हो पहले से ही। तो सेम टू सेम यहां पर भी ये हमारा Noun का काम कर रहा है, तो इसी के साथ हम यस जोड़ करके इसको Plural बनाएंगे, और ये हमारा एडजेक्टिव का कैसे, जरा ये भी समझ लो। बोले गार्डन चेयर, तो जो कुर्सियां तो हैं वो ये वाला शब्द जो है वो बता रहा है वो कुर्सियां कहाँ की हैं, घर की हैं, घर वाली कुर्सियों की मैं बात कर रहा हूं, नहीं, हमारे जो कोचिंग में कुर्सियां डली हुई हैं हम उनकी बात कर रहे हैं? नहीं, हम बात किसकी कर रहे हैं? जो उन वो चेयर की बात कर रहे हैं जो गार्डन बगीचे में डली हुई हैं। तो ये वाला शब्द हमको इस वाले शब्द की विशेषता बता रहा है कि कौन सी कुर्सियां, गार्डन वाली चेयर। ठीक है, इसी तरीके से लेग किसकी, मेरी टांग नहीं ना, आपकी वो भी नहीं, बोले किसकी, टेबल की। तो ये वाला शब्द इस समय एडजेक्टिव का काम कर रहा है और इसकी विशेषता बता रहा है कि ये जो लेग है वो किसकी है, टेबल की है। बोले स्टोरी, कहानी किसकी, तुम्हारी या मेरी? तुम्हारी कहानी सुना रहा हूं, मेरी कहानी है क्या? नहीं ना। ये वाला हमको शब्द बता रहा है कि यार कोई घोस्ट स्टोरी है, किसी भूत की कहानी है, घोस्ट। तो ये जो घोस्ट वर्ड है ये इस स्टोरी की कहानी बता रहा है। सिंपल स्टोरी नहीं है, राजा रानी की कहानी नहीं है, घोस्ट स्टोरी है। ये स्टूडेंट तो हमारा कॉमन Noun है, कॉमन वर्ड है, हमें नहीं पता कौन है, लेकिन जैसे ही इसके आगे ये गर्ल शब्द लगाया तो गर्ल हमारा क्या बन गया, एडजेक्टिव का काम। वैसे तो ये कॉमन Noun है, दोनों ही कॉमन Noun है, ठीक है, लेकिन जैसे ही इसके आगे यहां पर जो गर्ल है ना वो एडजेक्टिव का काम कर रहा है, बॉय स्टूडेंट, गर्ल स्टूडेंट। तो इसीलिए इस वाले शब्द के साथ यस या यस लगा ना लगा करके लास्ट वाले शब्द के साथ हम यस लगा करके प्लूरल बनाएंगे। बात सरल समझ में आ गई। क्या बताया हमने, बताया कि कोई भी कंपाउंड Noun इस तरीके से आ जाए, अगर उसका singular से Plural आपको बनाना पड़े तो आप क्या करोगे, लास्ट वाले वर्ड का चुनाव करोगे। पहले वाले को क्यों नहीं करोगे, क्योंकि वो उस समय होता तो Noun लेकिन एडजेक्टिव का काम कर रहा होता है भाई। चलो अब आगे देखो, यहां पर इससे रिलेटेड जो एरर पूछा गया था उसको एक बार देखो। ये एरर आप पढ़िएगा, इसमें क्या एरर लग रहा है, कुछ लग रहा है आपको? दो एकदम दो सेकंड में आप तुरंत पहचान लोगे। ऑल द गर्ल्स स्टूडेंट, यहां पर समझिएगा ये क्या लिखा हुआ है, all girls student, all the girls student. और तुमने देखा होगा कि यहां पर ये जो गर्ल्स है ना वो एडजेक्टिव का काम कर रहा है। जरा एक बार को हम बता देते हैं, ए एन प्लस में एडजेक्टिव प्लस में Noun, यही तो हमारा जनरली स्ट्रक्चर होता है कि ए एन लगा होगा, बीच में एडजेक्टिव होगा, इधर हमारा क्या होगा, Noun होगा। सेम टू सेम ये तो हमारा Noun का काम कर रहा है, ये हमारा डिटरमिनर का काम कर जाएगा, तो ये तो अभी एडजेक्टिव का काम कर रहा है वो इस, और जब ये एडजेक्टिव का काम कर रहा है और एडजेक्टिव कभी Plural बनता नहीं, तो हमें Noun में यस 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 जोड़ करके Plural बनाना पड़ेगा। तो गर्ल से यस को हटा करके स्टूडेंट पे जोड़ना पड़ेगा। बात इतनी क्लियर हो गई होगी। क्या समझाया हमने कि क्यों इसमें एरर है, गर्ल्स का गर्ल स्टूडेंट होगा, ऑल दी गर्ल, और प्लूरल बनाना है तो Noun को Plural बनाओ, ठीक है। बाकी जब ये Noun Plural हो गया तो इसके साथ वर्ब Plural, कोई एरर नहीं, सही है बिल्कुल। आगे तो बात समझ में आ रहा। मैं इसलिए ये ओरली बता करके चल रहा हूं जिससे कि मैं तुम्हें बता सकूं कि भाई देखो सरल ये इस तरीके के आते हैं, इस तरीके का एरर रहता है। आगे मैं बहुत कुछ आपको डिस्कस करने वाला हूं। फिलहाल आज की वीडियो में देखिएगा कि थोड़ा सा लंबा जरूर होगा, एक डेढ़ घंटे की, लेकिन आप खुद ही समझ जाओगे कि किस तरीके से। अब देखो हमने वही बात कह दी थी ना, पहले हमने क्या सेम Noun की बात करी थी, लेकिन अब भैया ये सेम Noun नहीं होगा। Noun तो कंपाउंड होगा, एक Noun बीच में अभी भी प्रेपोजिशन होगा, लेकिन यहाँ पे डिफरेंट Noun होगा, यानी कि when both nouns, ये वाला Noun और ये वाला Noun, ये दोनों क्या हो, डिफरेंट वर्ड हो। अगर ये दोनों डिफरेंट वर्ड होते हैं तो इनका singular से Plural कैसे बनाएं। और मैं तो आपको यही सिखा रहा हूं इस वीडियो में कि भाई शब्दों का singular से Plural कैसे बनाओगे। अगर शब्दों का singular से Plural बनाना आता है तो डेफिनेटली आप बहुत कम गलतियां करोगे, ठीक है। खेल तो यहीं से शुरू हो जाता है। चलो देखते हैं हमने क्या बताया कि इस तरीके का कि एक Noun एक प्रेपोजिशन होगा बीच में, इसके पहले भी Noun होगा बाद में भी। इससे पहले हमने क्या बताया, ये वाला Noun और ये वाला Noun दोनों सेम थे, तो दोनों Noun singular होते थे, वर्ब भी singular आती थी, लेकिन और उनका Plural नहीं बनता था, उनका Plural नहीं बनेगा। लेकिन ये वाला प्रेपोजिशन इधर का Noun और ये वाला Noun दोनों डिफरेंट हो, दोनों अलग अलग हो, तो इस तरीके के शब्दों का singular से Plural बनाने के लिए इसके मेन वर्ड में जो मेन वर्ड होता है, जो मुख्य शब्द होता है, जो हेड वर्ड होता है, उसके साथ हम यस जोड़ करके Plural बनाते हैं। समझो जैसे मदर्स इन लॉ में कौन सा, ये तो प्रेपोजिशन है और ये थोड़े ना हमारा मेन वर्ड, मेन वर्ड तो ये है मदर, तो हम क्या करेंगे, मदर्स इन लॉ करेंगे। सिस्टर इन लॉ में मुख्य शब्द कौन सा है, सिस्टर, ये वाला शब्द मुख्य है, तो इसमें एस या एस जोड़ेंगे। Member of parliament, member of parliament तो मुख्य शब्द तो ये है मेंबर, ठीक है। कमांडर इन चीफ में कमांडर मुख्य शब्द है, फादर इन लॉ में फादर मुख्य शब्द है। तो जो भी हमारे मेन वर्ड होंगे उन मेन वर्ड के साथ यस जोड़ करके इनको Plural बनाया जाएगा, ठीक है। जैसे यहां पर आप देख सकते हो, समझ में आया होगा, ठीक है। अब यहां से एरर कैसे डालते हैं एग्जाम में, तो एग्जाम में जो एरर डालेंगे वो इस तरीके से डालेंगे। देखो एक एरर वाला भी हमने लिख लिया, वो मदर में एस या ई एस ना जोड़ करके लास्ट वाले वर्ड में एस या ई एस लगा हुआ मिलेगा आपको, तो आप तुरंत समझ जाइएगा कि यही एरर है। अगर इस तरीके का कोई भी कंपाउंड Noun होता है तो उसके मुख्य वर्ड के साथ हम एस या ई एस जोड़, एस जोड़ करके प्लूरल बनाते हैं, ठीक है। नेक्स्ट, एक जरा आपको टेस्ट करने के लिए एक एग्जाम्पल देता हूं, जरा समझो। इसमें पहले तो आप अच्छे से पढ़ लो और पढ़ने के बाद बताओ कि एरर कहां पे, तो देखने से ही तुरंत भाई विद इन सेकेंड, दो मिनट के अंदर आप तुरंत एरर पहचान लोगे, ठीक है। एरर कहां पर है देखो, all his sisters in laws होगा, क्या इस वाले शब्द में एस या ई एस जोड़ करके प्लूरल बनाओगे या मेन वर्ड में? तो भाई अभी अभी सिखाया कि जो मुख्य वर्ड होता है, मेन वर्ड होता है, उसमें यस जोड़ करके प्लूरल बनाते हैं। तो भाई लॉज नहीं होगा, सिस्टर्स इन लॉ होता है, तो इसमें एस या ई एस जोड़ेगा, और जब ये शब्द प्लूरल बन गया तो वर्ब भी प्लूरल आ गई, ठीक है। आगे देखो कमांडर इन चीफ, देखो एरर कहां पर है, सीधी सी बात आपको तुरंत दिख गया होगा कि यहां पर हमको एरर दिख रहा है। एरर में क्या है, चीफ्स, यानी कि ये कोई मुख्य शब्द तोड़ना है। कमांडर इन चीफ ये जो कंपाउंड Noun है हमारा, जो कि प्रेपोजिशन से इधर वाला शब्द और इधर ये दोनों डिफरेंट हैं, सेम होते तो इनका प्लूरल बना ही नहीं सकते थे, लेकिन डिफरेंट हैं तो इनका प्लूरल बन जाएगा। लेकिन प्लूरल कौन सा वाला शब्द, मेन वर्ड बनेगा, ये वाला, ना कि ये, ठीक है। तो कमांडर्स इन चीफ सही होगा। <coughs> माफ करिए दोस्तों। बताओ इतनी बात हमको समझ में आ गई, कोई दिक्कत नहीं होगी, और दिक्कत यार होना भी नहीं चाहिए। चलो आगे देखते हैं मेरे दोस्तों। अब आगे देखो एक चीज और हमने यहां पर डिस्कस किया है, यहां से भी खूब एरर, मैंने वही पॉइंट ढूंढ ढूंढ करके निकाले हैं कि भाई एरर कहां से आ रहा है, ठीक है। ये ऐसे Noun, ध्यान से सुनिए, ऐसे Noun जो समाप्त होते हैं फुल पे। अब देखो यहां से कैसे एरर डालते हैं वहां पे, ध्यान से सुन लेना एक मिनट। कैसे ऐसे Noun जो फुल पर समाप्त होते हो, देखो ध्यान से, ये हमारा singular है और इस फुल वाले शब्द, देखो इसके अंत में फुल आया, इसके अंत में फुल है, इसके अंत में भी फुल है, ये भी फुल है।
अगर हमें ये तो सभी हमारे अभी Singular हैं, cup full, spoon full, glass full, hand full, मुट्ठी भर। तो अब जब ये Singular हैं तो हमें इन शब्दों का, क्योंकि ये भी दो Noun से मिलकर के बने, इन्हें भी हम कंपाउंड Noun कहेंगे, कप फुल, स्पून फुल। लेकिन ये सभी शब्द ऐसे हैं जो फुल पर समाप्त हो रहे हैं, तो ऐसे Noun जो फुल पर समाप्त हों तो इस तरीके के Noun का हम Plural कैसे बनाएंगे, इसके लास्ट वाले वर्ड में यस जोड़कर फुल के साथ जोड़ोगे तो इसका Singular से Plural कैसे बनाओगे, कप फुल्स हो जाएगा। अब एरर कैसे आएगा, वो एरर कुछ इस तरीके से देंगे, भाई सही क्या है, फुल के साथ यस जोड़ करके Plural बनेगा, लेकिन एरर वो कहां से देंगे, कप के साथ यस जोड़ करके Plural बना करके देंगे, जो कि गलत होगा। दोनों ध्यान से एक बार देख लो, सही क्या होगा, फुल के साथ यस अगर लगाना है आपको Plural बन गया, अगर उन्होंने इस तरीके से Plural बनाया यहां से गलत हो गया। ठीक है, समझो अब <clears throat> यहां से देखो कप फुल, ठीक है, इसका Plural कप फुल्स, लास्ट वाले वर्ड के साथ यस जोड़िएगा, कभी भी पहले के साथ नहीं जोड़ना है। Okay, spoon full, spoonfuls, glass full, glassfuls, handful, handfuls. बात क्लियर हो गई। चलो अब इससे रिलेटेड एक दो एरर देख लो, अभी आपको समझ आ जाएगा एकदम। देखो क्या पूछा गया है, एरर देखिएगा, he was advised to take two spoon. देखो यहां पे क्या लिखा है, टू स्पून्स फुल लिखा है, टू स्पून्स फुल, गलत हो गया भैया। हमने बताया कि जब भी ये फुल वाले वर्ड आ जाएं, जैसे स्पून प्लस फुल वाले वर्ड आ जाएं, तो इस शब्द के साथ यस या ईएस नहीं लगेगा, या यस जोड़ करके हम Plural नहीं बनाएंगे। कैसे करके Plural बनाएंगे, लास्ट वाला जो फुल वर्ड है इसमें यस जोड़ करके Plural बनाएंगे, यानी कि ये शुद्ध शब्द होगा, सही शब्द होगा। सही शब्द जो Plural बनाओगे वो स्पून फुल्स करके होगा, ये सही है, ना कि ये वाला। और अगर उन्होंने ऐसा कुछ लिख दिया तो ये क्या हो गया, गलत हो गया। ठीक, और यहां पर तो कुछ ऐसे ही लिखा है, देखो ध्यान से, आपको दिख रहा होगा। अच्छा, यहां पर भी एक शब्द आया दी पासर बाई, तो मुख्य शब्द तो पासर है ना, पैसर बाई भी बोलते हैं ना, कि ये तो प्रीपोजिशन है, तो प्रीपोजिशन में ऐसे ये थोड़ा ना, तो पासर्स बाई होगा ना कि पैसर बाई। ये दोनों आपको समझ आ गए होंगे। चलो फिर से एक बार समझ लो। देखो यहाँ पे जिसको मैंने अंडरलाइन किया है ये और ये, खूब समझ में आ गए कि स्पून्स जो भी शब्द फुल पर समाप्त होते हैं फुल के साथ यस जोड़ करके प्लूरल बनाओगे, और जो मेन वर्ड है तो मेन वर्ड इसमें कौन सा है, ये वाला है, तो पासर्स बाई होगा ना कि पासर बाई। तो ये वाला यस यहां से हट करके यहां लग जाएगा। चीजें क्लियर हैं। चलो नेक्स्ट देखो, ये उन्हीं का जिक्र किया गया है। हम लोग सीख रहे हैं किसको, Singular से Plural बनाना। अब हाइपन वर्ड, हाइपन क्या होता है, हाइपन का साइन कुछ इस तरीके से लगता है, ध्यान रखना। जैसे Singular शब्द तो ये है, अगर इस Singular शब्द का ऐसे शब्द जो हाइपन से जुड़े हुए हैं, ठीक है, तो इनका अगर Plural बनाना पड़े तो कैसे करके Plural बनाओगे। तो वही बात हम बता रहे थे कि भाई इनका Plural कुछ इस तरीके से बनाओगे, इसमें जो मेन वर्ड होगा, मुख्य शब्द होगा, उसमें यस जोड़कर। जैसे पासर बाई का पासर्स बाई होगा, यानी कि इस वाला, भाई ये तो प्रीपोजिशन है, ये मुख्य शब्द थोड़ा ना हो जाएगा, मुख्य शब्द तो ये वाला होगा। जब ये वाला होगा तो हम इसी के साथ यस जोड़ेंगे, पासर्स बाई ना कि पासर बाई। पासर बाई ये इस तरीके से अगर लिखा हो तो क्या होगा, गलत होगा, और इस तरीके से लिखा होगा तो सही होगा। चलो नेक्स्ट देखो, यहां से समझो और लुकर्स, लुकर ऑन और लुकर्स ऑन, ठीक है, ये तो प्रीपोजिशन है, तो मुख्य शब्द तो ये वाला हो गया। जब ये वाला हो गया तो जब हमें इसका Plural बनाना पड़ेगा तो इसी मुख्य शब्द में हम यस जोड़ करके Plural बनाएंगे, ठीक है। रनर्स अप ना कि रनर अप, नर इसे इस तरीके से नहीं करोगे, रनर अप्स नहीं करोगे, ठीक है, ये गलत। सही क्या है, इसमें यस जोड़ो, ठीक है, रनर्स अप, ये वाला बिल्कुल सही। यहां पे देखो, बताओ इसमें क्या एरर है। She was glaring at all the passers by, passer bys. तो देखो अपने आप समझ में आ गया भाई, इसमें यस या यस ना जोड़ करके इसमें जोड़ेगा। पास, ये तो मुख्य शब्द है ही नहीं, ये तो प्रीपोजिशन है, तो मुख्य शब्द कौन सा हुआ, ये वाला पासर्स बाई होता है ना कि पासर बाइज, ठीक। नेक्स्ट, अब कुछ शब्द यहां पर और देख लीजिएगा, जैसे ये शब्द हमने तुम्हें क्या बताया था, याद करना होते हैं। इनका singular से Plural कैसे बनाते हैं हमें कुछ याद करना पड़ता है। जैसे क्राइटेरियन तो हमारा singular होता है, लेकिन इस क्राइटेरियन को अगर हमें Plural बनाना है तो क्राइटेरिया करना पड़ेगा। एक के लिए क्राइटेरियन लिखोगे, एक से अधिक के लिए क्राइटेरिया लिखोगे, ठीक है। और वो एरर किस तरीके के देंगे, एरर कुछ क्राइटेरियंस, इसमें एस या ईएस लगा करके Plural बना करके देंगे, जबकि इस तरीके से तो Plural बनता ही नहीं है, तो क्राइटेरियंस नहीं होगा, क्राइटेरिया इसका Plural होगा। फिनोमिनन का, फिनोमिनन का Plural फिनोमिना होता है, ना कि फिनोमिनन्स। क्या होता है, फिनोमिना हमारा Plural होगा, ना कि ये, ये क्या होगा, गलत होगा, ठीक है। आगे अब यहां पर जरा कुछ एरर दे रखे हैं हमने, बताओ क्या सही होगा। बोले what is the criteria for selection, समझिएगा, व्हाट इज द क्राइटेरिया। भाई जब यहां पर इज लगा है तो क्राइटेरिया वर्ड क्या हो गया, Plural। जब ये Plural है तो वर्ब singular आएगी, नहीं आएगी। या तो भाई वर्ब Plural करो, वर्ब Plural नहीं करते हो तो इसे आप क्राइटेरियन करो, ठीक है। What is the criterion for selection, बात समझ रहे हैं ना, ठीक है। तो ये शब्द Plural है, इसको singular करना पड़ेगा आपको। दूसरा, the manager put forward a member of, देखो जब यहां पे अ नंबर ऑफ क्राइटेरिया, हमने आपको बताया था अ नंबर ऑफ और दी नंबर ऑफ के बारे में कि आन बहुत इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है ये, ठीक है। अ नंबर ऑफ और दी नंबर ऑफ, तो इसमें क्या होगा, अ नंबर ऑफ क्राइटेरिया होगा या अ नंबर ऑफ क्राइटेरियन होगा। तो यहां पर आपको इधर भी अ नेचुरल फिनोमिना होगा या अ नेचुरल फिनोमिनन होगा, तो ये आपको खुद ही देखने से तुरंत पता लग जाएगा कि इसमें आखिर एरर क्या है। <clears throat> चलो नेक्स्ट देखो।